अगर मेरी ब्रादरी का मार समार अगर किसे ने कालिक होती तो मेरे नियको एक पूँदू ये गवापा इस अंदो लंको उन्ही लोगों के हाथ में देना ये लडाई लंबी चलेगी ये लडाई लंबी चलने वाली है रुगबई रुगो ये लडाई राष्ट ये इस्तर पर गूजर स्वाबी मान से ये लडाई जुड़ गई है मेरे पास मद्दे परदेश से फोन आ रहे है राजिस्तान से फोन आ रहे हर्याना बागी हुआ फिर रहा है हिमा चल कश्मीर के मुसलिम गूजरों के फोन आ रहें कि हम कूच करें कि अभी रुको आज रन्नीती बना रहें ये लगाई उन लोगों के हाथ में देना जो अब से लेकर इसके नजाम तक इसके अंतिम फैसले तक जो तुम्हारे साथ चल सके मत मुक्या गूजर पर भरोसा करना मत किसी और पर भरोसा करना सिरफ अपनी रन्नीती बनाओ और तेरे बाटिची सुन लो अगर यहां शांती है तो आपकी भी नौकरी और इज्जत है और शांती रखना तुम्हारे हाथ में हमें अगर कोई छेड़ा गना तो शांती हो ही नहीं सकती और अगर हमने हमसे आराम से देखते रहो मैंने बहुत बड़ी-बड़ी लड़ाई लड़ी तुम्हें पता तो है आराम से देखते रहो कोई कुछ नहीं कहने वाड़ा यह वो बी पूजर पिरामन का संभान करता है, तिर पार्टी ना लिखा होता है, तुम से लिबट लिए होते हैं अब तक को अगर तुम शांती से बैठे रहोगे, और वीडियो रिकोर्डिंग होई रही है, तो यह पुलिस की हिम्मत नहीं है कि 151 से फाल तु तुम पे धारा लगा दे। अगर तुमने हुड़दं करा, तो यह पंचायत का मुद्धा बदल जाएगा, नागर साब हाटी जी गलत तो नहीं करा, अभी हमारी उपालियो जी जो पंचायत है, वो पंचायत का मैं एजंडा पेस्ट कर रहा हूँ, अल्यमिंदर तेरा पतियो सही है क्या, यह पंचायत मैं खुलासा करना चाह रहा हूँ, ना तो किसी जाती के खिलाब है, बोलो हाथ उढ़ा के सही है, ना परशाषन के खिलाब है, यह प जिसने जिसने बान्य मेरे मुख्य मंत्री ने मेरी ब्रादरी पर काली पुत वादी आयो ये लगाई सिर्फ इस बात की है राज पंचायत इस बात की है मैं परस्ताव रख रहा हूँ और हाथ जुड़वा लो अनाडियों की तरह सोर मत मचाओ जब आदमी दुखी होता तो वो गंभीर होता है और जब हो करें न वो इसका मतलब वो गेर गंभीर लोग है मैं आपका भाईयो हाथ जोड़ का दिल कर रहा हूँ आज ये पंचायत में हमारे मुक्थे मंतली जी और हमारे मेरी पार्टी के विधायत और राज्यसवा सदस वो दो लोग दोसी है जिन्होंने मेरी विरादरी के मुँपर काली को दी उससे आज़रोशित होकर ये पंचायत है ठीक तो सिरफ इस पर चर्चा होनी चाहिए अब रही पुलिस परशाशन की भाईयों आप हमारे भाईयों खाकी वर्दी वारो देपाटी जी मैं जानता हूं आप ने रोग रखे उनको आने दो तो शांती की गारंटी है हाथ उठा के बात बताओ सही है जो हमारे लोग गिरबतार कर लिये गए उनको रिहा करो शांती की गारंटी है हम सिरफ जो हमारे समाज की तोहीं हुई है उसका निस्तारन करने के लिए उसका बदला लेने के लिए हम हमारी कोई लड़ाई नहीं है कोई लड़ाई नहीं इसलिए फरशासन का कोई अधिकरी आकर कि हमें इस बात कराए कि वो रिहा कितनी देर में हो रहे हैं और जो रोके जा रहे हैं उनको पेरिकेड आपने हताया के नहीं हताया वरना उसके बाद ये पंचायत भी फिर रंगनीती बनाएगी कि हम अपने लोगों को कैसे रिहा करा है अब एक कानून पक्ष लास बाद लास ख़तम कर रहा हूँ एक कानूनी पक्ष अगर आपने हिंसा करी इस टेम परशासान यही चाह रहा है कि तुम मैंसे कोई नो सीखिया बच्चे पुलिस से घड़ जाए और आगजनी हो जाए धंगा हो जाए तो फिर क्या होगा वो दिशा बदल जाएगी लड़ाई की और तुम पर उस बहाने से क्योंकि मैं सोड़ा बार जेल काट जोगा तक समाज के रड़ाई में पाकिस्तान बॉडर तक जेल काट गाया हूँ इसलिए मुझे इन चीजों का पता है अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो जरूर कीजिए और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को यूट्यूब पर जाकर अभी सब्सक्राइब कीजिए